हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइव आपका मुख्यमंत्री होने के नाते मैं आज आपके सामने इस कोरोना के खिलाफ दिल्ली का जो अभी तक का संघर्ष रहा है उसको संख्षेप में रखना जाता हूँ हमारी लड़ाई मार्च के महीने में लगबग मार्च के महीने में शुरू हुई मार्च में पूरी दुनिया से जब पूरी दुनिया के अंदर करोना फैला हुआ था खासकर जिन जिन देशों में करोना फैला हुआ था वहां से भारतियों ने कहा कि वो अपने देश वापस लौपना चाहते हैं केंदर सरकार ने सही निर्मे लिया और उन सब लोगों को वापस अपने देश लाने के लिए फ्लाइट्स का इंतजाम किया मार्च के महीने में विदेशों से खासकर उन देशों से जहां पर करोना ज़्यादा फैला हुआ था 35,000 लोग दिल्ली आए इन लोगों को एरपोर्ट पे स्क्रीन करते थे देखते थे कि बुखार है क्या कुछ चंद लोग जिनको बुखार था उन्हें आरेमेल सफदर्चंग में भरती कराया और बाकि सब को घर भेज दिया कुछ लोगों को कॉरेंटाइन किया था लेकिन अमोमन 35,000 लोगों को घर भेज दिया गया जाहिरा कि ये जितने लोग अपने अपने घर गए उस टाइम और ये सब उन दिनों करोना के बारे में जानकारी कम थी गाइड लाइन्स कम थी ये सब लोग अपने अपने घर गए और जाहिर है कि एक से दूसरे को दूसरे तीसरे को करोना फैलता गया उन दिनों में तो टेस्टिंग किट भी अवेलिबल नहीं थी उन दिनों में तो टेस्टिंग लैब भी नहीं थी टेस्टिंग भी नहीं हो पाती थी फिर लॉकडाउन हुआ और लॉकडाउन की वज़े से लोग अपने अपने घरों में थे इसलिए कोरोना थोड़ा कम फैला मई के अंतिम हफ्ते में जब लॉकडाउन खुलना चालो हुआ तो उमीद थी कि कोरोना थोड़ा फैलेगा कोरोना थोड़ा बढ़ेगा पंदरा मई के आसपास से हम देखते हैं कि दिल्ली के अंदर करोना बढ़ी तेजी से बढ़ने लगा जब लॉकडाउन खुला तो ऐसा उमीद थी कि करोना के केसिस बढ़ेंगे लेकिन करोना के केसिस उमीद से कहीं ज्यादा तेजी से बढ़े और जून के पहले हफते में आते आते फर्स्ट वीक अफ जून में दिल्ली के अंदर हमें बेड्स की कमी नज़र आने लगी टेस्टिंग की कमी नज़र आने लगी और बेड्स की कमी होने की वज़े से जब कुछ लोगों को बेड्स नहीं मिल पा रहे थे तो मौत का आखड़ा भी बढ़ने लगा तब हमारे पास दो ओप्षिन्स थे एक ओप्षिन था लोकडाउन दुबारा लगा दिया जाए हमने बहुत सारे दूसरा ओप्षिन था करोना से लड़ा जाए जनता से पूछा जनता का कहना था कि लोकडाउन कब तक रहेगा कभी ना कभी तो लोकडाउन आज नी तो कल नी तो परसो एक महीने बाद दो महीने बाद लोकडाउन तो खोलना पड़ेगा तो निर्ने लिया गया कि करोना से लड़ेंगे करोना से मिल के सामना करेंगे सारी दिल्ली के लोग मिलके करोना का सामना करेंगे करोना से युद्ध करेंगे और तब ये पूरा प्लान बनाया गया और करोना से युद्ध में पांच हतियार तैयार किये गए पहला हत्यार बेड्स की संख्या बढ़ाई गई हमने देखा कि लोगों को कोई एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में दौड़ रहा है दूसरे से तीसरे में दौड़ रहा है बेड्स नहीं मिल रहे हैं बेड्स की बहुत कमी है मेरे पास रात रात भर फोन आते थे मैं रात रात भर जाग के लोगों के लिए बेड्स का इंतजाम करता था पिछले कुछ दिनों से फोन आने बंदो गए है पिछले एक महीने में हमने दिल्ली के अस्पतालों में करोना के मरीजों के लिए ये बहुत बड़े स्तर के उपर बेड्स का इंतिजाम किया है हमने सबसे पहला निरने लिया कि दिल्ली के सारे बड़े अस्पतालों में कम से कम 40 प्रतीशत बेड्स करोना के मरीजों के लिए रिजर्व कर दिये है दूसरा बड़ा निरने लिया दिल्ली के कुछ एक चंद ब तीसरा बड़ा निरने लिया हमने कई होटलों को अस्पतालों के साथ अटैच कर दिया तो अस्पताल में सौ बेड़े हैं लेकिन होटल में 200 बेड़ और लग गए तो उस अस्पताल के 300 बेड़ हो गए एक तरह से इस तरह से अस्पतालों की कैपैसिटी बढ़ाई हमने होटल कोट में गए हमने कोट में लड़ाई लड़ी और कोट में लड़ाई जीत गए और साड़े तीन हजार बेड्स हम लोगों ने होटल होटल के अंदर पिछले एक महीने में हमने तयार की हैं अब राधा स्वामी सत्संग ब्यास में दो हजार बेड्स और तयार हो चुके हैं दस हजार बेड्स बहुत जल्दी तयार हो जाएंगे बुराडी एस्पताल जो अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा था उसको टेंपुरेरी बेसिस पे साड़े चार सो बेड्स वहां तयार कर दी हैं तो पिछले एक हफ़ते में पहला हथि था कि बेड्स की संख्या बहुत बड़े स्तर पे बढ़ा दी जाएं जून के पहले हफ़ते में दिल्ली में अस्पतालों में बेड्स नहीं मिल रहे थे आज करोना के जितने बेड्स हैं साड़े तेरा हजार बेड्स हैं दिल्ली में जिसमें से साड़े साथ हजार बेड्स खाली पड़े हैं, केवल 6,000 बेड्स ऑक्किपाइड हैं, अभी बेड्स की फिलहाल कमी नहीं है, प्राइवेट में भी और सरकार में भी, लेकिन हमें हाथ पे हाथ रखके नहीं बैठना, अभी आगे का भी हम इंतिजाम कर रहे हैं, और भी बेड्स, खाली पड़े रहे हैं लेकिन बाइचंस कलको करोना बढ़ गया तो उसकी तियारी करनी है, इसलिए और भी खुब बेड्स का हम इंतिजाम कर रहे हैं, दूसरा हत्यार हमारा था, टेस्टिंग एंड आइसोलेशन, जून के पहले हफते में हमने देखा कि लोगों को टेस्टिंग करने के लिए धक लेक्शन लेना पड़ा, और हमने कई सारे कदम उठाए, जून के पहले हफते में जहां डेली 5,000 टेस्ट हो रहे थे, आज दिल्ली में 20,000 टेस्ट डेली हो रहे हैं, देश में लगबग सबसे ज़्यादा टेस्ट डेली दिल्ली में हो रहे हैं, 20,000 टेस्ट डेली, अब कि की शिकायत नहीं आ रही है कि टेस्टिंग में दिक्कत है टेस्टिंग एंड आइसुलेशन हम टेस्ट करते हैं खुब टेस्ट कर रहे हैं जम के टेस्ट कर रहे हैं गली-गली में टेस्ट कर रहे हैं और इडेंटिफाई करते हैं कौन करोना का मरीज है और उसको आइसुलेट कर दो कौन करोना का मरीजह उसे इसलेट कर दो बहुत बड़े स्करपे दिल्ली में चल वा है और इसके लिए मैं खास तोर से केंद्र सरकार का शुक्रियादा करना चाहता हूँ जिन्होंने हमें रैपिट टेस्टिंग के में मदद की एंटीजन टेस्ट उन्होंने पहले हमें कुछ किट्स दिये अब तो हमने छेला किट्स खुद भी खरीद लिए लेकिन पहले एंटीजन टेस्ट शुरू करने के किट्स हमें केंद्र सरकार ने दिये पर्मिशन दी हमारा हाथ पकड़के हमें करना सिखाया इसके लिए हम केंद्र सरकार के आभारी हैं तीसरा हमारा हथियार था, करोना की लड़ाई में तीसरा हथियार है Oximeters and oxygen Concentrators करोना में सबसे वड़ी दिक्कत होती है कि oxygen की कमी हो जाती है और oxygen की कमी होने से आदमी की death हो जाती है तो हमने जितने लोग घरों के अंदर अपना इलाज करा रहे हैं सब के घरों में ऑक्सीमीटर भीज दिये ऑक्सीमीटर होता है उससे आप अंगुठा डाल के पता कर लेते हो कि आपके अंदर ऑक्सीजन कितनी है तो हमने सारे पेशेंट्स को बोला है घंटे दो घंटे में अपनी चेकिंग कर लेना अगर आपकी ऑक्सीजन का लेवल कम हो हमें फोन कर देना हम आपके घर ऑक्सीजन भेज देंगे और आपको अस्पताल में शिफ्ट कर देंगे तो ऑक्सीमीटर जो है एक तरह से सुरक्षा कवच का काम कर रहा है अपने करोना के मरीजों के लिए और ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर अगर कोई अस्पताल में आए तो उसको ऑक्सीजन की सलेंडर की और उसकी कमी नहीं होनी चाहिए इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि सरकार के हर बैड में ऑक्सीजन की विवस्था हो तो लगबग चार हजार ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर खरीदें ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर होते हैं जिससे आपको ऑक्सीजन मिल सकती है तो हम कोशिश है कि दिल्ली सरकार के हर अस्पताल के हर बेड़ के उपर आपको आज ऑक्सीजन मुहया कराने की कोशिश की जा रही है तो ये हमारा कीसरा हथियार है चौथा हथियार है आज करोना के इस खिलाफ युद्ध में प्लाज्मा थेरपी इसमें दिल्ली ने पूरे देश के लिए एक तरह से रास्ता दिखाया सबसे पहले प्लाज्मा थेरपी दिल्ली में ट्राई की गई 29 मरीजों को दिया गया 29 मरीजों के उपर ट्राइल काफी सक्सेस्फुल रहा उसके नतीजे हम लोगों ने केंदर सरकार को ड्रग एंड कंट्रोलर अफ इंडिया को दिये और ड्रग एंड कंट्रोलर अफ इंडिया ने उसके बाद फिर दिल्ली सरकार के अस्पतालों में भी और अन्य प्राइवेट और केंदर सरकार के अस्पतालों के लिए भी मंजूरी देनी चालू कि ये प्लाजमा थिरेपी से अब प्लाजमा थिरेपी जो है वो कई लोग इस्तेमाल कर रहे हैं जो पेशेंट बहुत सीरियस हो जाते हैं वेंटी लिटर पे चले जाते हैं या मल्ती औरगन फेलियर हो जाता है उनके उपर तो प्लाजमा थिरेपी जéri ज़्यादा काम नहीं करती है लेकिन मॉडरेट पेशेंट्स को की हालत को और खराब होने से बचाती है प्लाजमा थिरेपी तो ये plasma therapy हमारा चौथा हाथियार है और पांचवा हाथियार है survey and screening आज से दिल्ली के अंदर serological survey शुरू हो रहा है 20,000 लोगों का serological survey होगा घर घर के अंदर जाके serological survey कर रहे हैं जिससे पता चलेगा कि दिल्ली में किस level पे करोना फैला हुआ है इस तरह के और भी खूब सर्वे और स्क्रीनिंग चलते रहेंगे तो ये पांच हथियार हमारे हैं करोना के खिलाफ हम खास तोर से केंदर सरकार का शुक्रियादा करना चाहते हैं जिन्होंने इस लड़ाई में हमें कदम कदम पे सहयोग दिया हम मीडिया का शुक्रियादा करना चाहते हैं जिन्होंने हमारी समय समय पे कमियां बताई गल्तियां बताई ताकि हमें मौका मिला उनको सुधार करने का बहुत सारी समाच से भी संस्थाइं हैं जो हमें इस पूरी मुहिम के अंदर दिल्ली वालों की मदद कर रही है जीत निश्चत है लेकिन जीत कब होगी ये नहीं कह सकते करोना हारेगा दिल्ली जीतेगी और ये पांचों हतियार खुब कारगर साबित हो रहा है बहुत बहुत शुक्रिये कर दो है